दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बहुत ही अच्छे तरीके से पूरा का पूरा पार्ट फिर से स्टार्ट करने जा रहे हैं और दोस्तों ये वाला पार्ट प्रीवियस लेक्चर का ही पार्ट है। अब मैं यहाँ पे अदर एग्जांपल ले रहा हूँ, थोड़ा सा उससे हाई लेवल का एग्जांपल, मतलब डिफिकल्ट एग्जांपल। और आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है भाई, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई कर दो। और अगर आप चाहते हो कि नहीं सर मुझे और अच्छे तरीके से अपनी चीज़ों को कंप्लीट करना है तो दोस्तों आप हमारे Pradeep Giri Academy application से जुड़ सकते हो, जहां पे मैं बहुत ही अच्छे तरीके से चीज़ों को कंप्लीट करा रहा हूं। और चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। और वहां पे मैं जितने एग्जाम्पल सॉल्व करके दे रहा हूं उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि मेरे यूट्यूब और एप्लीकेशन के लेक्चर्स अलग होते हैं, उसको मैं अलग रिकॉर्ड करता हूँ। और दोस्तों वहाँ पे इसके कंपैरिजन में और भी एग्जाम्पल्स होते हैं आपके यूनिवर्सिटी वाइज, तो आपको जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हो। अब देखो दोस्तों, find non singular matrices P and Q हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले अगर मुझे इसका स्टार्टिंग करना है तो मैंने बताया था A which is equal to यहाँ पे क्या आएगा आई, यहाँ पे एम मतलब नंबर ऑफ रोज कितने हैं दोस्तों थ्री है, यहाँ पे A and then number of column कितने हैं दोस्तों फोर है। अगर आप ए की बात करोगे तो दोस्तों ए जो है वो एज it is आप यहाँ पे कॉपी कर दो, क्या है दोस्तों वन है, टू है, टू है, थ्री है, फाइव है, वन है, वन है, थ्री है, फोर है, फाइव है। तो one two three two, two three five one, one three four five. अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे I three मतलब दोस्तों थ्री बाय थ्री का आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख दो। तो देखो यहाँ पे मैंने लिख दिया, तो ये थ्री बाय थ्री का आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो आई फोर मतलब यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिखना है। फोर बाय फोर का मतलब one zero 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 one zero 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 one zero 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 one. तो ये फोर बाय फोर का है, इसलिए ये सब आपको सॉल्व करना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट होने के बाद आपको पता है कि सबसे पहले इस वाले पार्ट को आपको normal form में कन्वर्ट करना है। normal form मतलब यहाँ पे आपको सबसे पहले वन लेकर आना है, तो वन ऑलरेडी है, उसके नीचे के एलिमेंट्स को आपको जीरो करना है। तो आप कैसे करोगे दोस्तों, देखो are to को अगर मुझे जीरो करना है with respect to R one, तो यहाँ टू है तो टू का अपोजिट क्या आएगा माइनस टू। Are three को आपको जीरो करना है with respect to R one, तो यहाँ पे क्या है वन है, वन का अपोजिट माइनस वन, पर हम वन लिखते नहीं है तो माइनस डायरेक्ट लिखा हूँ। अब देखो दोस्तों यहाँ पे जो चेंजेस हैं, देखो यहाँ पे मैं पूरा का पूरा पार्ट लिख रहा हूँ, यहाँ पे ए है और यहाँ पे अब देखो दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पे अगर आप देखोगे are to something यहाँ पे जो भी आपको दिखाई दे रहा है, देखो दोस्तों यहाँ पे वन है, अब यहाँ पे ये दोनों क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा। आपको पता है चेंजेस किसमें नहीं होगा, आर वन में, तो आर वन पूरा का पूरा सेम है। अब दोस्तों एक और चीज़ ध्यान रखो, जब आप रो अप्लाई कर रहे हो तो कॉलम वाले पार्ट को आप एज इट इज लिखोगे। इसमें जब कॉलम में कोई चेंजेस करते हो तो आपका ये चेंज होगा, तो ये वाला पार्ट आपका as it is same to same आप कॉपी करोगे, कोई चेंजेस नहीं करोगे और बस इसके अंदर चेंजेस होगा। अब यहाँ का रो भी आप सेम टू सेम लिखोगे। अब देखो दोस्तों यहाँ पे are to में चेंज होगा, are to में हम दोनों ने जीरो लिख दिया यहाँ पे। अब आपको अपने कैल्सी का यूज़ करना है और आपको मेरे साथ सम को सॉल्व करना है। अब देखो दोस्तों अगर मैं सम को सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो are to कितना है दोस्तों, थ्री है माइनस, अब देखो यहाँ पे अगर मैं are to को चेंज कर रहा हूँ माइनस टू, आर वन कितना है दोस्तों, टू है, तो यहाँ पे फाइनली आंसर कितना है दोस्तों, माइनस वन। यहाँ पे अगर मैं सॉल्व करूँ तो यही सेकेंड रो में जितने भी वैल्यूज निकालोगे इसी फॉर्मूले से, are to यहाँ पे क्या है दोस्तों, फाइव है, टू है, आर वन का वैल्यू कितना है दोस्तों, थ्री है, तो फाइनली यहाँ पे भी माइनस वन है। अब अगर मैं बात करूँ इसके लिए आर आर टू कितना है, वन है, टू, आर वन कितना है दोस्तों, टू है, तो फाइनली यहाँ पे क्या है दोस्तों, माइनस थ्री। अब यहाँ पे फिर से अगर मैं बात करूँ तो are to का वैल्यू कितना है दोस्तों, are to का अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो are to कितना है, जीरो है, माइनस टू, आर वन कितना है दोस्तों, वन है, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे माइनस टू, are to कितना है दोस्तों, are to one है, माइनस टू, आर वन कितना है दोस्तों, जीरो है, तो फाइनली यहाँ पे वन, are to कितना है दोस्तों, जीरो है, माइनस टू, आर वन कितना है दोस्तों, जीरो है, तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना आएगा दोस्तों, जीरो। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब मैं आर थ्री वाले फॉर्मूले का यूज़ करूंगा और आर थ्री का बहुत सिंपल है, R three minus R one, three minus two one, four minus three one, five minus two three और जीरो माइनस जीरो, पहले ये zero minus one minus one, zero minus zero zero, one minus zero one. तो यहाँ तक हमने पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीट कर दिया। अब ये पार्ट कंप्लीट करने के बाद आपका नेक्स्ट टारगेट क्या है दोस्तों, नेक्स्ट टारगेट पे आप जब जाओगे तो आपको क्या करना चाहिए, तो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे ले रहा हूँ। जैसे ही हम रो अप्लाई करते हैं दोस्तों, उसके बाद हमारा काम है कॉलम अप्लाई करना। normal form में हम हमेशा ये तीनों को जीरो करेंगे। ये कौन से रो में है दोस्तों, सेकेंड रो में, with respect to first, sorry second column है, with respect to first column यहाँ पे टू है, minus two. Third column with respect to दोस्तों फर्स्ट कॉलम, यहाँ पे क्या आएगा, minus three. Fourth column with respect to first column, यहाँ पे क्या है दोस्तों, माइनस टू। तो यहाँ पे हमने ये पूरा का पूरा पार्ट लिखा। अब यहाँ पे अगर हम ध्यान से चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे देखो ये पार्ट है आपका, ये ए है, और यहाँ पे अब देखो कॉलम की वजह से सबसे पहले रो में कोई चेंजेस नहीं होगा, तो इसको आप एज इट इज जो भी आपका वैल्यू आ रहा है आप लिख दो, माइनस वन जीरो वन। अब देखो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे कौन कौन से वैल्यू, सी वन सबका सेम होगा तो वन जीरो जीरो, और आपको पता है ये तीनों जीरो होंगे तो ये एक दो तीन, तीनों जीरो है। अब देखो दोस्तों इसके अंदर कॉलम में क्या क्या चेंजेस होगा। कॉलम में सबसे पहले सी वन सेम है वन जीरो जीरो जीरो। अब यहाँ पे अगर मैं इसको देखूं विथ रिस्पेक्ट टू, अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो देखो यहाँ पे क्या चेंजेस होगा दोस्तों, ध्यान से देखना। देखो यहाँ पे इसका अगर पीछे वाले वैल्यूज अगर जीरो होते हैं तो सेम आंसर जो आता है वो मैं लिख देता, पर पीछे वाला वैल्यू दोस्तों वन है। अब देखो मैं ये सी टू सॉल्व करने जा रहा हूँ, zero minus two into C one क्या है दोस्तों वन है, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस टू। वैसे ही अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो आंसर क्या आएगा दोस्तों माइनस थ्री। ऐसे इसको सॉल्व करूँ तो आंसर क्या आएगा माइनस टू। अब दोस्तों देखो यहाँ पे सी वन सी वन सभी के लास्ट में और जीरो है, तो ये पूरा का पूरा सेम आएगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, जीरो है जीरो है, zero one zero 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 one, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं। अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट होने के बाद अब मुझे ये कुछ वैल्यूज फाइंड आउट करने होंगे। दोस्तों देखो ये सी वन सभी के लास्ट में है तो सी वन के वैल्यू जीरो है, तो ये एज इट इज आपको कॉपी करना है minus one minus one minus three one one three. अब यहाँ पे आपने ये पूरा का पूरा पार्ट लिख दिया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट लिखने के बाद देखो दोस्तों अब ये हमारा पूरा का पूरा पार्ट है। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, प्लीज ध्यान से अच्छे समझने की कोशिश करना आपको। अब यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं क्या करूँ ये वाले को ऊपर लूँ फिर मैं एडिशन करूँ, या तो इस पूरे को मैं माइनस से मल्टीप्लाई कर दूँ। दो ऑप्शन है, तो मैं क्या करूँगा पता है, R two multiply by minus one. तो अगर मैं are to को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो देखो चेंजेस क्या होगा। देखो दोस्तों कॉलम में तो कोई चेंजेस नहीं होगा, तो column one minus two minus three minus two zero one zero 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 one zero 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 one, ये एज इट इज रहेगा, कोई चेंजेस नहीं। कॉलम में अब बस चेंजेस क्या, देखो यहाँ पे फर्स्ट रो भी सेम होगा, कोई चेंजेस नहीं, यहाँ पे भी ये दोनों सेम होगा, जीरो वन वन थ्री, ये भी zero minus one zero one. Changes कहाँ पे होगा दोस्तों, are to में। अगर मैं इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँ तो ये जीरो, माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँ तो वन, माइनस वन से तो वन, माइनस थ्री से आ, को वन से माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँ तो थ्री, ये टू, ये माइनस वन हो जाएगा दोस्तों, और ये जीरो, क्योंकि रो में चेंजेस होगा, क्योंकि रो वाला इटरेशन अप्लाई कर रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट हो गया, अब मुझे आगे की ओर बढ़ना है। अब देखो मैंने इसके ऊपर भी एक पार्ट लिया था, हाँ चलो इतना। अब मैं इसे नेक्स्ट पेज पे कॉपी करना चाहता हूँ। देखो सम तो बड़ा होगा ही, डिपेंड करता है कि आप किस तरह से चीज़ों को लेते हो, किस तरह से चीज़ों को सॉल्व करते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर वन आ गया तो आपको मैंने क्या बोला कि normal form सॉल्व करते टाइम नीचे देखो, मतलब ये वाला वैल्यू अपने को जीरो करना है, मतलब आर थ्री जीरो करना है with respect to R two और यहाँ पे माइनस। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों ये जो पूरा का पूरा पार्ट है, तो आप ये पूरा का पूरा पार्ट में फिर से यहाँ पे कॉलम वाला पार्ट सेम आएगा, one minus two minus three minus two zero one zero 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 one zero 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 one, perfect. अब ये वाले पार्ट में आर थ्री में बस चेंजेस है, तो ये ऊपर का part zero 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 रहेगा। ये आर वन सेम है, are to भी सेम होगा, two minus one zero, R three में चेंजेस है और आपको पता है कि ये are to यहाँ पे भी सेम होगा और आपको पता है कि ये आप अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे जीरो लाने के लिए और बाकी के वैल्यूज़ को आपको सॉल्व करना है। बाकी का वैल्यू आप जब सॉल्व करोगे तो R three minus R two है, देखो one minus one zero, three minus three zero, minus one minus two minus three, zero minus of minus one one, one minus zero one. अब यहाँ तक का पार्ट हो गया दोस्तों। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको पता है कि नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करने वाला हूँ। ये वाला जो पार्ट है देखो यहाँ पे मैंने नीचे देखा, फिर मैं इसे सामने देखूंगा, मतलब मुझे किसको जीरो लेकर आना है दोस्तों, सी थ्री को with respect to C two, यहाँ वन है तो अपोजिट माइनस वन मतलब माइनस बस लिखो। ये, ये वाले को अगर मुझे जीरो लाना है सी फोर को with respect to C two, तो यहाँ पे माइनस थ्री। अब मैं अगर इसके अकॉर्डिंग अगर मैं जीरो लेकर आने की कोशिश करूँ तो दोस्तों मैं नेक्स्ट पेज पे मैं कॉपी कर रहा हूँ, देखो सम बड़ा होगा, बट सम बड़ा है पर बहुत ही अच्छे से आपको एक बेसिक आइडिया दे रहा है कि सम की किस तरह से आपको आगे के पार्ट को सॉल्व करना चाहिए। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो देखो यहाँ पे देखो ये पूरा पार्ट है, ये पूरा पार्ट है और ये है और ये पूरा पार्ट है। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे मैंने कॉलम अप्लाई किया है, मतलब मेरे रो के वैल्यू जो है वो एज it is same होंगे, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे वन है, हाँ यहाँ पे कॉलम में चेंजेस होगा। सबसे पहले कॉलम में सी थ्री और सी फोर चेंज होगा, मतलब स्टार्टिंग के दो सेम होंगे, zero one zero zero. C three change होगा और आपको पता है कि ये दोनों फॉर्मूला अप्लाई किया हो तो ये दोनों तो जीरो होंगे। बाकी अगर आप देखोगे सी टू, सी टू पे दोनों वैल्यू जीरो हैं, तो मतलब यहाँ पे जो भी वैल्यूज हैं एज it is आपको लिख देना है, कोई चेंजेस नहीं करना है।
और दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे भी आपको C one C two same रखना है, zero one zero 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 zero. और यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो देखो यहाँ पे देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे सी टू, सी टू ये दोनों पे ज़ीरो है, तो ये दोनों पे ज़ीरो है, तो यहाँ पे ये दोनों वैल्यूज सेम होंगे, कोई चेंजेस नहीं है, बट यहाँ पे ज़ीरो नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो ये दोनों सॉल्व होंगे। अब देखो सी थ्री करना है मुझे सॉल्व, तो यहाँ पे क्या है minus three, C three minus three, बीच में माइनस है और सी टू है माइनस टू, तो फाइनली आंसर क्या आएगा माइनस वन। सी थ्री क्या है दोस्तों, अब इसके लिए सी थ्री क्या है ज़ीरो है, माइनस वन, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस वन। यहाँ पे अगर मैं सॉल्व करूँ तो दोस्तों माइनस टू, देखो सी फोर माइनस थ्री और उसके लिए माइनस टू माइनस थ्री, और यहाँ पे सी टू क्या है दोस्तों माइनस टू, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर। सी थ्री अगर हम देखें यहाँ पे सी फोर क्या है दोस्तों जीरो, जीरो है और माइनस थ्री, सी टू क्या है दोस्तों वन है, तो यहाँ पे फाइनली माइनस थ्री। अब यहाँ पे मैंने पूरा का पूरा पार्ट बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों सॉल्व कर दिया है, ए टू जेड पार्ट। अब अगर आपको कोई अगर पूछा कि rank of matrix बताओ ए, तो आप इसका rank of matrix भी बता सकते हैं। इसमें दो ही रो में एलिमेंट्स हैं, तो rank of matrix कितना होगा प्लीज कमेंट करके बताना, टू होगा। यहाँ पे ये आपका क्या हो गया दोस्तों पी हो गया और ये वाला पार्ट आपका क्यू हो गया, तो आपको अलग से लिखना चाहिए कि ये पी है और ये क्यू है। तो फाइनली दोस्तों बहुत ही अच्छे से यहाँ पे देखो मैंने एक वीडियो आपका normal form पे बनाया, फिर इसके बाद मैंने normal form का PAQ, normal form का PAQ, दो वीडियोस इसके ऊपर है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये मैंने बनाया। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट ये चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हूँ, पर अगर आप जाके एप्लीकेशन पे थोड़ा टाइम ड्यूरेशन देख लोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। वैसे यहाँ पे मैं जितने सम्स आपको दे रहा हूँ उसके बाद आपको और भी सम्स प्रैक्टिस करने हैं, वो चीज़ मैं एप्लीकेशन पे करवा के ले लेता हूँ। एप्लीकेशन पे मैक्सिमम सम मैं प्रैक्टिस करता हूँ और यहाँ पे मैंने आपको मेथड बता दिया, अब आप खुद से भी सम सॉल्व कर सकते हो, खुद से भी आपकी चीज़ें कवर हो सकती है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप अपने अच्छे तरीके से सभी चीज़ों को तैयार करोगे। जय हिंद दोस्तों।